बिग बोस 13 में पंजाबी सिंगर हिमांशी खुराना और आसिम रियास की एक तरफा लव स्टोरी को एक नया एंगल निल गया है शो में शैफाली जरीवाला के पती पराग त्यागी ने आकर बड़ा खुलासा किया है उन्होंने आसिम को बताया कि हिमांशी ने अपनी मंगीतर से प्रेक अप कर लिया है और वो बाहर आसिम रियास का इंतिजार कर रही है पराग त्यागी की ये बाते सुनकर आसिम रियास की खुशीखा ठिकाना नहीं है उन्हें अभी तक इस बात पर यकीन नहीं हो रहा बीदे एपिसोड में ये बात मालूम पढ़ने के बाद सभी घर वाले आसम रियाज को हिमानशी के नाम से चिढ़ाने लगे हैं वहीं आसम ने कहा मैं बाहर जाकर हिमानशी से अपने दिल की बात बया करना चाता था मैंने उम्मीद नहीं छोड़ी मुझे नहीं पता था कि हिमानशी और मेरी बात इतनी जल्दी बन जाएगी खैर हिमान्शी की तरफ से भी प्यार होनी की बात जानकर आसिम रियाज काफी खुश है लेकिन वो इस बात से काफी शौक्ट भी है कि हिमान्शी का मंगेतर के साथ 7 साल पुराना रिष्टाट तूट कैसे गया वही दूसरी तर शैनास गिल ने बताया कि हिमान्शी खुराना के मंगेतर का नेचा पुजसिव है उन्हें हिमान्शी का आसिम के साथ विग बोस में यू साथ रहना पसंद नहीं आया हुगा विग बोस के इस तेड़े सीजन के और भी कई तेड़े खबरे यू ही जानने के लिए बनी रही है हमारे साथ सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लिटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए